हेलो फ्रेंड्स, आपसे का फिर से स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। आज के वीडियो में बताएंगे एक नया YouTube Channel बनाने के बाद कौन से सेटिंग को करना जरूरी होता है, किस किस सेटिंग को करना जरूरी होता है, वही चीज़ हम आपको आज के इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो आज के वीडियो में पांच सेटिंग बताएंगे जो कि नया YouTube Channel पे करना बहुत ही ज़रूरी होता है, चैनल का लुक अच्छा देने के लिए, अच्छा लुक देने के लिए या फिर चैनल को ग्रो करने के लिए। तो चलिए अभी मोबाइल के स्क्रीन पर ले जाके वही पांच सेटिंग के बारे में बताने वाले हैं। तो लुक बोले तो मतलब लुक क्या है, मतलब आपका चैनल अच्छे तरीके से दिखने लगेगा। जैसे आप अपने लोगों को लगा सकते हैं, उसमें अपने चैनल आर्ट को लगा सकते हैं, चैनल बैनर लगा सकते हैं, उसके बाद अबाउट सेक्शन में कुछ लिख सकते हैं। वो सब चीज़ का सेटिंग एक ही वीडियो में आपको मिलने वाला है। मतलब चैनल बनाने के बाद कौन कौन से सेटिंग करना ज़रूरी होता है चैनल को अच्छा दिखने के लिए, वही चीज़ आपको आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप YouTube से रिलेटेड ऐसे वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल पे YouTube से रिलेटेड बहुत सारे वीडियो भरा पड़ा है, जिसका एक प्लेलिस्ट भी बनाया हुआ है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप जाके वीडियो को चेक कीजिए और वीडियो को पूरा पूरा देखिए और अपने चैनल को ग्रो कीजिए। तो चलिए अभी मोबाइल के स्क्रीन पर ले जाके सब कुछ बताते हैं। तो एक नया YouTube Channel बनाने के बाद उसका अच्छा लुक देने के लिए जो जो सेटिंग किया जाता है उस सेटिंग को करने के लिए आपको अपने YouTube Channel को गूगल क्रोम में लॉगिन करना पड़ेगा। तो अगर आपको अपने YouTube Channel को गूगल क्रोम में लॉगिन करने नहीं आता या फिर अपने चैनल को लॉगिन करने का कोशिश करते हैं तो वो रीडायरेक्ट करके एप्लीकेशन पे लेके चला जाता है। तो इसके ऊपर हमने पहले ही वीडियो बना दिए जिसमें पांच बहुत ही आसान तरीका बताए हैं, जिससे आप बहुत ही आसानी से अपने YouTube Channel को गूगल क्रोम में लॉगिन कर सकते हैं। तो आप जाके उस वीडियो को पहले देख लीजिए, उसके बाद अपने YouTube Channel को सक्सेसफुली लॉगिन कर पाएंगे। तो लॉगिन करने के बाद आपको क्या करना है वो चीज़ अभी आपको बताते हैं। पहले अपने YouTube Channel के लोगो पे क्लिक कीजिएगा और सबसे पहले वाले ऑप्शन मिलेगा आपको your channel, उस पर क्लिक कीजिएगा। और यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेगा, कस्टमाइज चैनल और मैनेज वीडियो। तो सबसे पहला वाला ऑप्शन कस्टमाइज चैनल का, उस पर क्लिक कीजिएगा। कस्टमाइज चैनल पे क्लिक करते ही आपको ये इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो इसमें देखिए क्या है कि सबसे पहला वाला ऑप्शन है लेआउट का, उसके बगल में है ब्रांडिंग और सबसे लास्ट वाला ऑप्शन है बेसिक इन्फॉर्मेशन का। तो अभी तीनों चीज़ के बारे में अभी डिटेल में बताएंगे कि इसमें अभी क्या-क्या सेटिंग करना है। तो सबसे पहले वाले में है वीडियो स्पॉटलाइट का, तो इसमें आपको अभी कुछ नहीं करना है, ये सारा सेटिंग करना है वीडियो अपलोड करने के बाद का। तो अभी पहले वाला सेटिंग कर लेते हैं, जब वीडियो अपलोड होगा उसके बाद का सेटिंग बाद में बताएंगे। तो नीचे में है फीचर्ड सेक्शन, तो फीचर सेक्शन में जो काम करना है अभी वो चीज़ आपको अभी बताते हैं। तो फीचर सेक्शन को राइट साइड में स्लाइड करेंगे तो ऐड सेक्शन दिखेगा, उस पर आप टैप कीजिएगा तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे। तो यहाँ से जो जो चीज़ को अपने चैनल पे रखना चाहते हो वो सारा को यहाँ पे पहले सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो सबसे पहला है अपलोड्स का, तो अपलोड वाला तो रखेंगे रखिएगा ही रखिएगा, क्योंकि अपलोड का मतलब ये होता है कि आपके चैनल पे जो जो नया वीडियो अपलोड होगा वो ऊपर में रहेगा, जो कि बहुत ही अच्छा है। उसके बाद दूसरा है पॉपुलर अपलोड का, तो पॉपुलर अपलोड वाला भी रखिएगा कि आपके चैनल पे जो वीडियो ज़्यादा व्यूज़ गेन किया है वो ऊपर में रहेगा, जो कि बहुत ही अच्छा होगा। उसके बाद तीसरा है शॉर्ट्स वीडियो, अगर आप अपने चैनल पे शॉर्ट वीडियो बनाएंगे तो उसका एक अलग सेक्शन होगा, तो वो भी अच्छी बात है। नया चैनल है तो तीन से काम चल जाएगा, इससे ज़्यादा अभी ज़रूरी नहीं है। तो तीन सेक्शन ऐड करने के बाद आपको सिंपली से ब्रांडिंग में आना है और ब्रांडिंग में यहाँ पे चैनल का लोगो लगाना है, उसके नीचे चैनल आर्ट लगाना है। तो लोगो लगाने के लिए सबसे पहले अपलोड बटन पे क्लिक करेंगे और अपलोड बटन पे क्लिक करते ही आपके फ़ोन गैलरी के सारा फ़ोटो दिखने लगेंगे। तो ब्राउज बटन पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ फोल्डर वाइज दिखने लगेंगे। तो यहाँ फोल्डर वाइज दिखने के लिए सबसे पहले अपने गैलरी को सिलेक्ट कीजिएगा और यहाँ फोल्डर वाइज दिखने लगा। तो जिस भी फोल्डर में आपका फ़ोटो होगा वो यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिएगा फोल्डर को। फोल्डर को ओपन करने के बाद अपने फ़ोटो को सिलेक्ट कीजिएगा और यहाँ से साइज को एडजस्ट कीजिएगा किस साइज में अपने लोगो को लगाना चाहते हैं। इसके बाद आपको डन बटन पे सिंपली से क्लिक कर देना है। तो देखिए यहाँ, तो देखिए यहाँ पे लोगो अपलोड भी हो चुका है। इसके बाद आप बैनर लगाना है। तो बैनर लगाना, लोगो लगाना इतना आसान नहीं है, इसको लगाना थोड़ा मुश्किल होता है क्योंकि ये ऐसे लगाना होता है कि हर एक डिवाइस में अच्छे तरीके से खुले। हर एक डिवाइस का मतलब नहीं है हर जगह अच्छे से खुले। जैसे अगर कंप्यूटर में खोला जाए वहाँ पे भी अच्छा से खुले, लैपटॉप में खोला जाए वहाँ पे भी अच्छा से खुलना चाहिए, टैबलेट में खोले वहाँ पे भी अच्छे से खुलना चाहिए, पूरा फुल स्क्रीन में दिखना चाहिए और मोबाइल में खोला जाए वहाँ पे भी अच्छे से दिखना चाहिए। तो इसलिए इस साइज में होना चाहिए कि हर जगह अच्छे तरीके से दिखे, कि चैनल का लुक अच्छा हो। तो उसके लिए अपलोड बटन पे क्लिक कीजिएगा तो इसका एक अलग ही साइज आता है। तो उस साइज में वीडियो, सॉरी, उस साइज में फ़ोटो कैसे बनाना है इसके ऊपर अगर आप वीडियो देखना चाहते हैं तो कमेंट करके बता दीजिएगा, उसके ऊपर हम अगला वीडियो लेके आ जाएंगे। तो अपलोड बटन पे क्लिक करने के बाद ब्राउज बटन पे क्लिक कीजिएगा और यहाँ से फिर से वही स्टेप फॉलो करते हैं, गैलरी पे क्लिक किए और इसके बाद फोल्डर सेलेक्ट करते हैं। तो देखिए हमारा ये साइज का बनाया हुआ है। देखिए यहाँ पे हमको बड़ा छोटा करने का ज़रूरत नहीं है क्योंकि उसी साइज़ का बनाया हुआ है। अगर आप इस साइज़ का बनाना है कैसे, इसके ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं तो कमेंट करके बता दीजिएगा, उसके ऊपर अगला वीडियो आ जाएगा। तो देखिए बहुत ही आसानी से ये हमारा सिलेक्ट हो गया, जो कि लैपटॉप हो, कंप्यूटर हो या फिर मोबाइल हो, टैबलेट में हो, सब में अच्छे तरीके से दिखेगा। तो इन सब को सेट करने के बाद आपको क्या करना है कि लास्ट वाली ऑप्शन है जो कि बेसिक इन्फॉर्मेशन, उस पर क्लिक कीजिएगा। तो देखिए ये बेसिक इन्फॉर्मेशन में जो जो चीज़ आप लिखेंगे ये आपके चैनल के अबाउट वाले सेक्शन में जाके दिखेगा। तो अबाउट सेक्शन में जो जो चीज़ आप लिखना चाहते हैं वो चीज़ यहाँ पे लिखिएगा। लिख दिए हैं hello friends, please subscribe my channel to get technical update. आप जितना लिखना चाहें उतना लिख सकते हैं, हिंदी में लिखना चाहें हिंदी में लिख दीजिए, इंग्लिश में लिखना चाहें इंग्लिश में लिख दीजिए, जैसे लिखना चाहें वैसे लिख दीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लिखने के बाद आपको क्या करना है, कंटेक्ट ईमेल आईडी ज़रूर देना है, क्योंकि जब आपका चैनल बड़ा हो जाएगा और कोई भी ब्रांड आपको स्पॉन्सरशिप देना चाहेगा तो इसी ईमेल आईडी पे कंटेक्ट करेगा, तो इसलिए आप ईमेल आईडी ज़रूर दीजिएगा।
तो इसके नीचे है लिंक, तो आप जितने सोशल मीडिया अकाउंट का लिंक देना चाहते हैं अपने YouTube Channel के अबाउट सेक्शन में उतने लिंक यहाँ पे दे सकते हैं। पांच लिंक यहाँ पे बहुत ही आसानी से आप दे सकते हैं। तो सबसे पहले आप ऐड लिंक पे क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे नाम लिखिएगा। चलिए हम अपने चैनल के अबाउट सेक्शन में जाते हैं और आपको वहाँ पे दिखा देते हैं कि कैसा दिखता है। देखिए आ गए हैं और हम क्या-क्या चीज़ लिखे हैं वो चीज़ आपको यहाँ समझाते हैं। तो सबसे पहले लिखे hi friends please subscribe my channel to get technical update. इतना लिखने के बाद हम लिखे हैं contact email ID Rohit Singh technical at the rate Gmail dot com. तो आप ईमेल आईडी दीजिएगा, उसके नीचे यहाँ पे जितना सोशल मीडिया अकाउंट होगा आपका उतना यहाँ पे लिंक दे दीजिएगा। आपका कम होगा तो कम ही दीजिएगा, ज़्यादा होगा तो ज़्यादा दीजिएगा। तो इसके बाद आपको यहाँ पे आ जाना है वही पेज पे जहाँ पे हम काम कर रहे थे पहले से। तो यहाँ पे लिखना है आपको Follow me on instagram और इंस्टाग्राम का लिंक देना है। आप दोस्तों इंस्टाग्राम ज़रूर यूज़ कीजिएगा, भले फेसबुक यूज़ करें या ना करें, क्योंकि इंस्टाग्राम हर एक यूट्यूबर के लिए बहुत ही ज़रूरी है। तो देखिए दोस्तों हम अभी यहाँ पे एक ही सोशल मीडिया अकाउंट का लिंक देते हैं इंस्टाग्राम का, और आपको ज़्यादा देना है तो जितना लिखना है उतना लिख सकते हैं। ऐड लिंक पे क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे लिखना चाहते हैं जो चीज़ वहाँ पे लिख दीजिएगा, जैसे Follow me on Facebook लिख दीजिएगा, ट्विटर लिख दीजिएगा और ट्विटर का लिंक दे दीजिएगा, फेसबुक का लिंक दे दीजिएगा। इसके बाद आपको सिंपली से क्या करना है, पब्लिश बटन पे क्लिक करके पब्लिश कर देना है। तो चलिए आपको चैनल पे लेके जाते हैं कि चैनल का लुक कैसा हो जाता है, वो चीज़ आपको अभी दिखाते हैं। तो देखिए दोस्तों वही चैनल को हम ओपन किए हुए हैं जिसका सेटिंग अभी करके दिखाए हैं। इस चैनल पे एक भी सब्सक्राइबर नहीं है और ना ही एक भी वीडियो अपलोड किया हुआ है। तो देखिए चैनल आर्ट लगा हुआ है, कितना अच्छे तरीके से दिख रहा है, चैनल का लोगो भी लगा हुआ है। इसके बाद आपको चल के दिखाते हैं अबाउट सेक्शन में एक सोशल मीडिया अकाउंट का लिंक दिए हैं। देखिए एक सोशल मीडिया अकाउंट का लिंक आ गया, Follow me on instagram, और जो चीज़ यहाँ अबाउट सेक्शन में लिखे हैं वो सारा कुछ यहाँ पे दिखने लगा। तो इस तरीके से आप अपने चैनल का लुक बढ़ा सकते हैं नए चैनल बनाने के बाद। तो आप जाइए और ऐसे ऐसे सेटिंग कर लीजिए जो चीज़ आपको अभी वीडियो में समझा दिए हैं। और आपको अगर वीडियो में कुछ भी समझ में ना आया हो या फिर किसी बात पे कंफ्यूजन हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, उसके ऊपर हम वीडियो ज़रूर बनाएंगे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, और किसी अगले टॉपिक के ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं तो कमेंट करके बताइएगा, उसके ऊपर वीडियो हम ज़रूर लेके आएंगे। और youtube से रिलेटेड ऐसे वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि youtube से रिलेटेड हम ऐसे वीडियो अपने चैनल पर लेके आते रहते हैं। चलिए दोस्तों चलते हैं, मिलेंगे फिर अगले वीडियो में।